Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब लोग बहुत अच्छे और एकदम ठीक ठाक होंगे। और आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आपसे एक मसाले की रेसिपी जो है Biryani Masala. ये Biryani Masala बहुत ही फ्लेवरफुल होता है और साथ ही बहुत इजी होता है बनाने में। तो प्रॉपर मेज़रमेंट के साथ कि कौन सी चीज़ किस मात्रा में लगेगी मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। Biryani में दो चीज़ें मेन होती हैं, एक तो चावल आप कैसे उबालते हैं और दूसरा उसका मसाला जिससे मेन फ्लेवर आता है। तो ये मसाला किसी भी तरीके की Biryani, चाहे आप वेज बना रहे हो चाहे नॉन वेज बना रहे हो, उसके अंदर एक जान लेके आ जाएगा। साथ ही इसका इस्तेमाल आप किसी भी तरीके के पुलाव वगैरह में भी कर सकते हो। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे जो कि अभी बंद है, हमने गैस को ऑन नहीं किया है। इसके अंदर हम सारे इंग्रेडिएंट जो हैं उनको इकट्ठा कर लेंगे। यहाँ पे मैंने मेज़र करने के लिए एक स्पून लिया है। अगर आपके पास एक मेज़रिंग स्पून नहीं है तो आप कोई भी एक किसी चीज़ का ढक्कन या फिर किसी भी एक स्पून से हिसाब लगा के ये चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने दो टेबल स्पून यहाँ पे धनिया के बीज लिए हैं और एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पे जीरा लिया है। ये नॉर्मल जीरा है, शाही जीरा नहीं है, नॉर्मली आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जो रेशियो में मैं यहाँ पे सारी चीज़ें इस्तेमाल कर रही हूँ आप भी ठीक उसी रेशियो में लीजिएगा, तभी ये मसाला बहुत अच्छा और फ्लेवरफुल बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे मैंने स्टार एनिस जो होता है या फिर चक्रफूल जिसे कहा जाता है, ये डेढ़ लिया है, यानी वन एंड हाफ। अगर ये चीज़ें कम करेंगे तो फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा और अगर ज़्यादा कर देंगे तो उस चीज़ की पर्टिकुलर कड़वाहट जो है इस मसाले में आ जाएगी, तो ध्यान से डालिएगा। उसके बाद मैंने एक ली है बड़ी इलायची और एक टीस्पून, यहाँ पे ध्यान देना आपको कि जो हमने धनिया और जीरा मेज़र किया था वो हमने टेबल स्पून से किया था और यहाँ पे जो हमने काली मिर्च की है वो टीस्पून यानी एक छोटा चम्मच हमको काली मिर्च लेनी है। यहाँ पे ग्यारह मैंने लौंग ली हैं, तो ग्यारह से बारह आप लौंग यहाँ पे ले सकते हैं। पाँच मैंने हरी इलायची ली हैं और एक ये छोटा सा टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है। और ये जो मीठी वाली दालचीनी होती है वो अगर आप यूज़ करेंगे तो उसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आएगा इस मसाले में। बाकी अगर आपके पास वो नहीं है ना तो आप फिर वो जो हमारी रेगुलर वाली दालचीनी है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे जायफल का आधा टुकड़ा लिया है, पूरा मत डालिएगा, हाफ टुकड़ा हमको जायफल चाहिए। और एक टीस्पून हमको यहाँ पे सौंफ चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सौंफ ज़रूर डालिएगा इस मसाले में। और इस स्टेज पे आके हमने गैस को ऑन किया है। अभी तक हमने गैस ऑन नहीं किया था, बस एक जगह हम पैन में मसाले इकट्ठे कर रहे थे। अब हमें यहाँ पे सारे मसाले मिल चुके हैं, तो अब हम इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। ड्राई रोस्ट करते समय आपको ध्यान रखना है कि फ्लेम बहुत ज़्यादा तेज़ ना हो, ये मसाले बहुत जल्दी से जल जाएँगे, इसीलिए मीडियम फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए आपको भूनना है। मसालों में हमें किसी तरह का कलर नहीं लाना है, बस इतना कि ये थोड़ा सा तेज़ गर्म हो जाएं और इन सारे मसालों की हल्की हल्की सी खुशबू जैसे ही आपको आने लगे ना, तेज़ खुशबू आने तक का वेट नहीं करना है, नहीं तो फिर ये मसालों में वो बात नहीं रह जाएगी। तो हल्की हल्की जैसे ही खुशबू आने लगे आपको गैस जो है ऑफ़ कर देनी है और इमीडिएटली ये सारे जो इंग्रेडिएंट हैं उनको एक ठंडी प्लेट में ट्रांसफ़र करना है। अगर आप इसी तरीके से पैन में इसको छोड़ दोगे तो पैन की गर्माहट से ये और पकेंगे, प्रोसेस जो है पकने का ख़त्म नहीं होगा और फिर ज़्यादा ही भुन जाएंगे मसाले और फिर फ्लेवर ख़राब हो जाएगा। इसीलिए इमीडिएटली इसको आप एक ठंडी प्लेट में ट्रांसफ़र ज़रूर कर दें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मसालों का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है, बस एक बहुत अच्छी सी खुशबू अरोमा इसमें आ गया था पकने से और ये थोड़ा सा गर्म हो गए हैं। इसके बाद इनको हल्का हमें ठंडा भी करना है, तुरंत इसको भूनिएगा मत, क्योंकि गरम मसाला आप तुरंत भूनेंगे तो वो और ज़्यादा पक जाएगा, इसीलिए उसको ठंडा कीजिए। और ठंडा करने के बाद हम इसे मिक्सी में चला लेंगे। ये मसाला बहुत ज़्यादा सुपर फाइन मत करिएगा आप, इसमें एक हल्का सा दरदरापन रखना है, तो बीच-बीच में चेक करते हुए आप इसको अच्छे से पीस लीजिए। बहुत ज़्यादा फाइन भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा दरदरा भी न रहे कि दाने मुंह में आए। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ठीक इसी तरीके का, इसी कंसिस्टेंसी का मसाला हमको चाहिए। ये एकदम परफेक्ट मसाला है Biryani और पुलाव बनाने के लिए। बेसिकली ये Biryani का मसाला है, तो आप कोई भी Biryani बनाते हैं तो उसमें ये एकदम परफेक्ट जाएगा और ये बन के बिल्कुल तैयार है। इसको मैंने एक प्लेट में निकाल दिया है। अभी ये मसाला फिर से थोड़ा सा गर्म हो जाता है जब हम इसको मिक्सी में चलाते हैं, तो इसको पहले प्लेट में डाल के ठंडा कर लीजिए और उसके बाद इसको किसी ग्लास Container में भर के रख दीजिए और इन्जॉय कीजिए इसको अपनी Biryani में, अपने पुलाव में। और मैंने बहुत तरीके की Biryani और पुलाव की रेसिपी अपने चैनल पे शेयर की हुई है, तो इसका यूज़ अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। ये जो मसाला है, ये रेसिपी एकदम नो फेल रेसिपी है, बिकॉज़ मैंने खुद कई तरीके के मसाले घर पर बनाए हैं Biryani के, अलग-अलग इंग्रेडिएंट चेंज कर कर के देखे हैं और ये जो मसाला है बिल्कुल परफेक्ट है आपकी Biryani के लिए। ये biryani masala आपको 100% बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा, ये मेरी गारंटी है। तो इसको बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा, अपना रिव्यू जो है मेरे साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा कि आपको ये मसाला कैसा लगा। तो चलिए ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.